नमस्कार साथियों, UPPCS 2024 के लिए आज का जो हमारा सेशन है वो रहेगा साइंस एंड टेक का। और आज हम इस सेशन में करने वाले हैं जो साइंस एंड टेक के जितने भी क्वेश्चन आपके आते हैं एग्जाम में, तो वो सारे क्वेश्चंस का जो एक निचोड़ है, उसकी जो थ्योरी है, वो थ्योरी हम यहाँ पर करने वाले हैं। साइंस एंड टेक का UPPCS के एग्जाम में एक बहुत बड़ा रोल होता है। अगर हम बात करें सेक्शन वाइज, तो ये जो सेक्शन है काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। लगभग आपके 25 टू 28 क्वेश्चंस केवल यहीं से आते हैं, 25 से 28 क्वेश्चन आपके यहीं से आते हैं। जब हम बात करते हैं कट ऑफ की UPPCS की, तो कट ऑफ आपके 100 क्वेश्चन के अप्रॉक्स अगर आप कर लेते हैं, प्री में आपके अगर 100 क्वेश्चन हो जाते हैं नेगेटिव करने के बाद, तो आपका पेपर क्लियर हो जाता है। और उस स्थिति में 25 से 28 क्वेश्चन आपके केवल एक ही पोर्शन पर निर्भर करते हैं, और वो पोर्शन है आपका विज्ञान वाला, साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाला। अगर हम इस पोर्शन को अच्छे से कर लेते हैं तो आपके एग्जाम का वन फोर्थ पोर्शन, एक बटे चार पोर्शन आपका कवर हो जाता है। ठीक है, तो ये पोर्शन आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस पोर्शन को स्किप नहीं करना है और इस पोर्शन को बहुत अच्छे से कवर करना है। और यहाँ पर हमने क्या किया है, यहाँ पर हमने इस बैच के पॉइंट ऑफ व्यू से जो मेन मेन टॉपिक्स हैं वो मेन मेन टॉपिक्स यहाँ पर कवर किए हैं, जिससे आप एटलीस्ट 25 क्वेश्चंस यहाँ से कवर कर पाओ। चलिए बढ़ते हैं। देखो, सबसे पहले आ, हम स्टडी करेंगे यहाँ पर बायो के बारे में, बायोलॉजी के बारे में। ठीक है, बायो के बेसिक क्वेश्चंस आते हैं। यहाँ पर आपको वैज्ञानिक या साइंटिस्ट नहीं बनना है, या आपको नीट वगैरह का एग्जाम नहीं निकालना है, डॉक्टर वगैरह नहीं बनना है। हम लोगों को साइंस जो पढ़नी है वो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़नी है। ठीक है, जितने भी आपके कॉम्पिटिशन्स होते हैं, चाहे वो आपका UPSC का हो या UPPCS का हो या स्टेट के अदर एग्जाम्स हो, तो वहाँ पर जो साइंस आती है वो जनरल साइंस आती है। जनरल साइंस मतलब सामान्य विज्ञान आता है। ऐसी साइंस नहीं आती जिस साइंस को पढ़कर आप वैज्ञानिक बनो या डॉक्टर वगैरह का एग्जाम दो। तो हम लोगों को जो साइंस कवर करनी है वो बेसिक साइंस करनी है, जनरल साइंस करनी है। ठीक है, तो आज हम जो स्टार्ट करने जा रहे हैं सेशन को, इसमें बायो वाले सेशन को स्टार्ट करने जा रहे हैं। और बायो वाले सेशन में भी सबसे पहले हम देखेंगे ब्रांचेस ऑफ बायोलॉजी। ठीक है, जीव विज्ञान की शाखाएं। डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। फर्स्ट ब्रांच आपकी सेरिकल्चर। ठीक है, जो सेरिकल्चर है आपका, सेरिकल्चर होता क्या है, तो देखो बहुत ज़्यादा रट्टा नहीं मारना है। सेरिकल्चर आपका किससे है, रेशम कीट पालन से। जो आपके सिल्क वॉर्म होते हैं, रेशम के जो कीड़े होते हैं, रेशम के कीड़ों को जो पाला जाता है, उस प्रोसेस को या उस प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, सेरिकल्चर।
दूसरा आपका पीसी कल्चर। पीसी कल्चर आपका फिशिंग से रिलेटेड है, मछली पालन। जो स्टडी ऑफ फिश होती है या मछलियों के पालन का जब हम अध्ययन करते हैं तो उससे रिलेटेड वर्ड है आपका पीसी कल्चर। दोनों इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। फिर है अगला माइकोलॉजी। माइकोलॉजी आपका कवक, कवक मतलब आपका फंगई, जो फंगई होते हैं, फंगस होते हैं, उनकी स्टडी, ठीक है। अब कवक की, कवक का अध्ययन माइकोलॉजी। शैवाल, शैवाल मतलब आपका एल्गी, एल्गी की स्टडी क्या कहलाती है? फाइकोलॉजी। दोनों इंपॉर्टेंट है। कवकों का, कवकों का अध्ययन माइकोलॉजी और शैवालों का अध्ययन क्या कहलाता है? फाइकोलॉजी। उसके बाद हम बात कर रहे हैं पोमोलॉजी। पोमोलॉजी है स्टडी ऑफ आपका फ्रूट्स, स्टडी ऑफ फ्रूट्स मतलब फलों का अध्ययन, ठीक है। फलों के अध्ययन को क्या बोलेंगे आपका? पोमोलॉजी। ऑर्निथोलॉजी पक्षियों का अध्ययन, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मैचिंग कराने में आ जाता है, मैचिंग कराने में आ जाता है, लेकिन ये दोनों इंपॉर्टेंट है, ऊपर के इंपॉर्टेंट है और पोमोलॉजी। बस जितने भी यहाँ पर कंपाइल किए हैं मैंने, ठीक है, ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कंपाइल किए गए हैं, तो आपको बस इन पर ज़्यादा फोकस करना है, इन पर ज़्यादा ध्यान देना है। नेक्स्ट इक्वेथोलॉजी। अगर हम इक्वेथोलॉजी की बात कर रहे हैं तो ये है स्टडी ऑफ फिशेस, मछलियों का अध्ययन। किसका अध्ययन है आपका यहाँ पर? मछलियों का अध्ययन, ठीक है। एंटीमोलॉजी, एंटीमोलॉजी आपका कीटों का अध्ययन। अब अगला है आपका ऑफियोलॉजी। ऑफियोलॉजी आपका सांपों का अध्ययन है, तो इसमें ये दोनों इंपॉर्टेंट है आपके। फिर एंटानोमी, अगर हम एंटानोमी की बात कर रहे हैं तो एंटानोमी जब वर्ड आएगा तो ध्यान रखना है इंटरनल स्ट्रक्चर की बात होगी, आंतरिक संरचना की बात होगी, चाहे वो आपका प्लांट हो चाहे आपका एनिमल हो। प्लांट मतलब आपके पौधे हो और एनिमल आपके चाहे पशु हो, तो पशु या पौधों की आंतरिक संरचना का जो अध्ययन होता है, इंटरनल स्ट्रक्चर का जो अध्ययन होता है, वो कहलाता है एंटीमोलॉजी। साइटोलॉजी की अगर हम बात कर रहे हैं तो साइटोलॉजी आपका बेसिकली ये वर्ड बनाया साइटोलॉजी किससे? सेल से। किससे बनाया? सेल। सेल मतलब आपका कोशिका। तो अगर कोशिका के अध्ययन की बात की जाएगी, कोशिका के अध्ययन की बात की जाएगी तो वो क्या होगा आपका? साइटोलॉजी, ठीक है। सिल्वीकल्चर अगेन इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन आपका लास्ट मैचिंग कराने में तो बार बार यूपीपीसीएस में तो बार बार रिपीट होता है। सिल्वीकल्चर आपका किससे रिलेटेड होगा आपका? ये ये होगा आपका टिम्बर से रिलेटेड, ठीक है। टिम्बर मतलब आपके जो इमारती वृक्ष होते हैं, जो आपके पेड़ होते हैं, पेड़ों से रिलेटेड होगा आपका क्या? सिल्वीकल्चर, ठीक है। फ्लोरिकल्चर ये होगा आपका फूलों से रिलेटेड, ये आपका होगा किससे? फ्लावर से रिलेटेड, ठीक है। अब देखो यहाँ पर फ्लावर से फ्लोरिकल्चर, पोमो आपका पोमोलॉजी किससे? फ्रूट्स। अभी हमने लास्ट में पढ़ा है पोमोलॉजी किससे आपका? फ्रूट्स यानी फलों से। फ्लोरिकल्चर फूलों से। Apiculture again important, very very important. Apiculture आपका किससे होगा? ये होगा आपका बी, मधुमक्खियों से रिलेटेड। जो मधुमक्खियां हैं आपकी, मधुमक्खियों से संबंधित या मधुमक्खियों के पालन से संबंधित क्या है आपका? एपीकल्चर। ठीक है, सिल्वीकल्चर, फ्लोरिकल्चर, एपीकल्चर तीनों इंपॉर्टेंट है। पेडोलॉजी, पेडोलॉजी या आपका एडिफोलॉजी दोनों में कुछ भी आ जाएगा आपका। ये वाला जो वर्ड है, ये वर्ड भी आपका पूछा गया है एग्जाम में, कई बार पूछा गया है। ठीक है, इडेफोलॉजी, ठीक है, इडिफोलॉजी या पेडोलॉजी दोनों किससे रिलेटेड है आपके? सॉइल से, मृदा से रिलेटेड है। तो मृदा विज्ञान का जो अध्ययन है आपका वो क्या कहलाता है? पेडोलॉजी कहलाएगा या इडिफोलॉजी कहलाएगा। दूसरा अगर हम बात कर रहे हैं हॉर्टिकल्चर, अगेन इंपॉर्टेंट, ये भी इंपॉर्टेंट है आपका। हॉर्टिकल्चर की अगर बात कर रहे हैं तो हॉर्टिकल्चर किससे संबंधित है आपका? ये है आपका गार्डन से रिलेटेड, जो आपका बगीचे होते हैं, बागवानी होती है। ठीक है, किससे रिलेटेड है आपका? बागवानी से। बागवानी से संबंधित आपका क्या हो जाएगा? हॉर्टिकल्चर। टैक्सोनॉमी, अगर हम टैक्सोनॉमी की बात कर रहे हैं, टैक्सोनॉमी एक तरीके से जब इसका एक पूरा मीन देखते हो आप, टैक्सोनॉमी का जो मीन होता है वो होता है आपका, यहाँ भी लिखा है क्लासिफिकेशन। ठीक है, टैक्सोनॉमी का मतलब क्या होता है? क्लासिफिकेशंस, मतलब वर्गीकरण। ठीक है, वर्गीकरण। और किसका वर्गीकरण होना है यहाँ पर? एनिमल्स का और प्लांट्स। ठीक है, पौधों का और जंतुओं का जो वर्गीकरण है उसे क्या बोलते हैं हम? टैक्सोनॉमी बोलते हैं। ठीक है, इन दोनों के अध्ययन को, उनके वर्गीकरण को क्या बोलेंगे? टैक्सोनॉमी। हिस्टोलॉजी, हिस्टोलॉजी में जो आपके प्लांट्स होते हैं या आपके और ऑर्गन्स होते हैं, सॉरी ऑर्गेनिज्म होते हैं, या फिर अगर हम बात कर रहे हैं आपका जो एनिमल्स होते हैं तो उनकी जो टिश्यूज होते हैं, टिश्यूज मतलब जिन्हें हम उत्तक बोलते हैं, तो उन उत्तकों का अध्ययन क्या कहलाता है? हिस्टोलॉजी। किसका? टिश्यूज का अध्ययन। जो आपके उत्तक हैं, उत्तकों का अध्ययन क्या कहलाएगा आपका? वो कहलाएगा आपका हिस्टोलॉजी। ठीक है, नॉर्मल है, कोई बहुत ज़्यादा कठिन नहीं है ना याद कर पाना। चलिए, ये थी आपकी ब्रांचेस बायो की, मेन मेन ब्रांचेस थी। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं जो मेन टॉपिक है, जहां से आपके हर बार एक या दो क्वेश्चन डेफिनेटली पूछे जाते हैं एग्जाम में, और वो टॉपिक रहेगा हमारा ब्लड। ठीक है, रक्त।
देखो जितने भी चीज़ें स्लाइड में ली गई हैं, जितनी भी चीज़ें आपके यहाँ पर ली गई हैं, वो सारी चीज़ें आपकी मेन है, वो आपके नोट्स भी हैं एक तरीके से, और वो आपके लिए बिल्कुल उन सारे पॉइंट को तो याद करना ही करना है। ब्लड क्या है भाई, ब्लड की अगर हम बात करें तो ब्लड क्या है, एक हमारी बॉडी में एक फ्लूइड होता है, एक द्रव होता है जो हमारी बॉडी में क्या करता है, फ्लो करता रहता है, ठीक है। और ये क्या करता है, एक तरीके से जो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड होती है उनका ट्रांसपोर्टेशन करता है, ठीक है। ट्रांसपोर्टेशन मतलब परिवहन करता है, ठीक है। तो अब देखते हैं क्या है। रक्त लाल रंग का तरल पदार्थ होता है जो हमारे शरीर में संचालित होता है, मतलब blood is a red coloured fluid, मतलब एक लाल रंग का क्या है, फ्लूइड है जो सर्कुलेट करता है हमारी बॉडी में। आगे, it is it is a red in colour because red pigments called haemoglobin is found in its red cell. अब देखो इसका मतलब क्या है, ये जो लाल होता है ये लाल क्यों होता है, क्योंकि इसमें रेड कलर का एक पिगमेंट पाया जाता है और उस पिगमेंट को हम क्या बोलते हैं, हीमोग्लोबिन बोलते हैं। तो ब्लड जो होता है आपका लाल किसके कारण होता है, हीमोग्लोबिन के कारण लाल होता है। अगर ये वाला पिगमेंट आपका ना हो, हीमोग्लोबिन ब्लड में ना हो, तो हमारे ब्लड का रंग लाल नहीं होगा। आगे, इसमें चार चीज़ें पाई जाती हैं भाई। ब्लड जो है आपका बेसिकली चार चीज़ों से मिलकर बना है। पहला प्लाज्मा, फर्स्ट क्या है प्लाज्मा, आरबीसी, ठीक है, रेड ब्लड सेल्स। दूसरा क्या है आपका डब्ल्यूबीसी, व्हाइट ब्लड सेल्स, और फिर आपका क्या है प्लेटलेट्स, ठीक है। प्लाज्मा, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स, इन चार चीज़ों से मिलकर क्या बना है आपका ब्लड बना है। क्लियर है। और किसके कारण रेड है आपका, हीमोग्लोबिन के। अब यहाँ देख लेते हैं ब्लड, ये स्ट्रक्चर है इसके। देखो जब ब्लड की बात कर रहे हैं तो ब्लड में आपका 55% प्लाज्मा होता है, 55% आपका प्लाज्मा है और 45% आपका क्या है, ब्लड कॉर्पसल्स या आपका ब्लड सेल्स, जिसमें आपका आरबीसी, डब्ल्यूबीसी एंड प्लेटलेट्स, ठीक है। इसमें आपका क्या क्या है, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स। दूसरा पचपन परसेंट क्या है आपका प्लाज्मा है। तो इन दो चीज़ों से मिलकर आपका क्या बना है, ब्लड बना है। इस तरीके से आप देख सकते हो उसे। 45% है ये, जिसमें आपका क्या आ जाएंगे, ब्लड सेल्स, और फिफ्टी फाइव परसेंट क्या है आपका प्लाज्मा। अब अगर हम प्लाज्मा को भी कैटेगराइज करें तो प्लाज्मा में खुद 90% वाटर होता है। जब आप प्लाज्मा को भी देख रहे हो तो 90% इसमें क्या है आपका पानी है, ये वाटर है, और 10% इसमें आपका मिनरल्स हैं, ठीक है। प्लाज्मा को भी जब आप देखते हैं पचपन परसेंट जो आ, हमारे ब्लड का पार्ट है प्लाज्मा, उसमें नब्बे परसेंट पानी है और टेन परसेंट क्या है, मिनरल्स है, और बाकी पैंतालीस परसेंट में क्या है आपका सेल्स हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स। चलिए प्लाज्मा को देखते हैं। प्लाज्मा में आपका नाइन्टी परसेंट वाटर हो गया, टेन परसेंट अन्य पदार्थ हो गए। अगर अगर हम बात करें प्लाज्मा में क्या क्या होता है, प्लाज्मा में आपका इन टेन परसेंट में फाइब्रोनोजन प्रोटीन होती है, फाइब्रोनोजेन प्रोटीन, ठीक है। ये जो प्रोटीन है आपकी किसमें पाई जाती है आपकी, ये पाई जाती है प्लाज्मा में। काम क्या है इसका, रक्त का थक्का जमाने में मदद करती है, ब्लड क्लोटिंग में इसका यूज होता है। अब देखो प्लाज्मा का मेन काम क्या है, प्लाज्मा का मेन काम क्या है, प्लाज्मा में आपका पाई जाती है फाइब्रोनोजेन प्रोटीन, और इस प्रोटीन का काम होता है ब्लड क्लोटिंग, ठीक है, ब्लड का थक्का जमाने में। दूसरा और क्या कार्य है प्लाज्मा का, प्लाज्मा का और कार्य क्या है, बॉडी के टेम्परेचर को कंट्रोल करेगा, घाव भरने में मदद करेगा। हमारी बॉडी का जो टेम्परेचर होता है, तापमान होता है, वो किसके द्वारा कम कंट्रोल होगा, प्लाज्मा के द्वारा। फिर हमारे शरीर में जो घाव होते हैं, आ, हमारे शरीर में जैसे हम घायल वगैरह हो जाते हैं और ब्लड निकलने लगता है, तो उस घाव को भरने में किसका काम होता है आपका, फाइब्रोनोजन प्रोटीन का। ये क्या करती है, ब्लड क्लोटिंग में हेल्प करती है, रक्त का थक्का जमाने में हेल्प करती है। ये काम है आपका प्लाज्मा का एक लाइन में। आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स, इसे बोलते हैं आपका इरिथ्रोसाइट्स, ये ल्यूकोसाइट्स और ये आपकी थ्रोम्बोसाइट्स। नेम भी ये पूछे जाते हैं, जैसे इरिथ्रोसाइट्स, ल्यूकोसाइट्स और थ्रोम्बोसाइट्स, ये नेम भी पूछे जाते हैं। जन्म कहाँ होता है, ठीक है, मृत्यु कहाँ होती है, इनका जीवन काल, लाइफ स्पैन कितना है इतना, वो सारी चीज़ें आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं। तो इसी वजह से अगली स्लाइड में मैंने एक एक करके इन्हें सबको कवर किया है। आरबीसी के बारे में भी पूरा दिया है, डब्ल्यूबीसी के बारे में, प्लेटलेट्स के बारे में भी। चलिए प्लाज्मा, प्लाज्मा को वैसा हमने कवर कर लिया था, लेकिन फिर भी देखो प्लाज्मा क्या है, तरल या रक्त के तरल हिस्से को प्लाज्मा कहते हैं। रंगहीन होता है, मतलब कलर लेस है इसमें आपका, इसका कोई कलर नहीं है, ठीक है। इसमें आपका 90 परसेंट पानी, प्रोटीन और अकार्बनिक है। प्लाज्मा के प्रोटीन में एंटीबॉडीज होते हैं। क्या होते हैं इसके प्रोटीन में? एंटीबॉडीज होते हैं, जो बीमारियों और संक्रमण के खिलाफ शरीर की रक्षा प्रणाली में सहायता करते हैं, ठीक है। <clears throat> जो एंटीबॉडीज हमारे बॉडी में पाए जाते हैं, जो डब्ल्यूबीसी में भी होते हैं एंटीबॉडीज, एंटीबॉडीज का मेन काम क्या होता है? हमारे शरीर की बाह्य रोगों से रक्षा करना, ठीक है। जो भी आपके रोग होते हैं उन रोगों से शरीर की रक्षा प्रणाली को, जो हमारे शरीर का रक्षा प्रणाली है, डिफेंस सिस्टम है, उस डिफेंस सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करना, जिससे हम अपने शरीर को या हमारा शरीर रोगों से क्या कर सके, अपनी रक्षा कर सके। वो एंटीबॉडीज आपके किसमें पाए जाते हैं? प्लाज्मा में और डब्ल्यूबीसी में।
RBC, red blood corpuscles. देखो आरबीसी की अगर बात करें तो it is also called erythrocytes, very very important. इसे किस और नाम से जाना जाता है? इरिथ्रोसाइट्स के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। आकार की अगर हम बात करें, डिस्क के आकार वाली ये कोशिकाएं मध्य में अवतल होती हैं और इन्हें माइक्रोस्कोप से देखा जा सकता है। अगर माइक्रोस्कोप से देखने की बात की जाए तो माइक्रोस्कोप से आप इन्हें आसानी से देख सकते हो और इनकी जो आकृति होती है वो कॉनकेव जैसी होती है, ठीक है। कॉनकेव मतलब अवतल जैसी आकृति होती है। आरबीसी फेफड़ों से ऑक्सीजन लेते हैं और उसे शरीर के सभी कोशिकाओं में पहुंचाते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये इसका कार्य है, इसका जो वर्क है या फंक्शन है। फंक्शन क्या है इसका? फंक्शन है इसका कि ये क्या करेगी, हमारे जो लंग्स होते हैं, फेफड़े होते हैं, फेफड़ों से ऑक्सीजन देगी और ऑक्सीजन देने के बाद उसे बॉडी के सारे पार्ट में, मतलब बॉडी के अलग अलग हिस्सों में क्या करेगी, उसे ट्रांसपोर्ट करेगी। It is a main function of RBC. Next, इसमें नाभिक नहीं होता, हीमोग्लोबिन नाम का वर्णक होता है। Very very again most important, they do not have a nucleus. इसमें नाभिक, जैसा हमारी जो कोशिकाएं होती हैं, कोशिका या सेल्स होती है, सेल्स के सेंटर में एक नाभिक होता है, न्यूक्लियस होता है, तो इसमें नाभिक या न्यूक्लियस नहीं होता है। दूसरा हम बात करें, इसमें एक जो पिगमेंट पाया जाता है, वो पहले बताया था पिगमेंट आपका, उस पिगमेंट के कारण ही हमारे शरीर, हमारे ब्लड का रंग रेड होता है और उस पिगमेंट को किस नाम से जानते हैं, हीमोग्लोबिन के नाम से। तो जो हीमोग्लोबिन होता है वो आरबीसी में होता है, जिस कारण इसका रंग कैसा है, लाल है, ठीक है। अब इसका लाइफ स्पैन, अगर हम लाइफ स्पैन की बात करें तो इसका 100 टू 120 डेज, 100 से 120 दिन का इसका लाइफ स्पैन होता है। डब्ल्यूबीसी ब्लड प्लेटलेट्स के कंपैरिजन में आरबीसी सबसे ज़्यादा लंबे समय तक जीवित होती है, ठीक है। दूसरा अगर हम बात करें, इसका जो निर्माण होता है, आ, कार्य, सॉरी, अगला इसका मुख्य कार्य ऑक्सीजन व कार्बन डाइऑक्साइड का संवहन करना, ये मैं बता चुका हूँ। ऑक्सीजन और CO2 को क्या करेगी, ट्रांसपोर्ट करेगी। दूसरा निर्माण कहाँ होगा इसका, बोन मैरो में। बोन मैरो जो हमारे बॉडी में होती है, बोन मैरो होती क्या है उसे समझो आप। जो हड्डी होती है हमारी, बोन्स होती है, बोन्स के अंदर एक लिक्विड होता है आपका, बोन्स के अंदर एक कलरलेस लिक्विड होता है जिसे बोन मैरो कहते हैं। जैसे जो लोग चिकन वगैरह खाते होंगे, आ, मुझे नहीं पता, मैं वेजिटेरियन हूँ, तो वो लोग बताते हैं लेग पीस वगैरह खाते हुए, क्योंकि मेरे कई फ्रेंड्स हैं, मैंने उन्हें ऑब्जर्व किया है जब मैं कभी कभी उनके साथ ऐसी पार्टी में बैठता हूँ, तो वो क्या करते हैं, उसे हड्डी वगैरह या लेग पीस को क्या करते हैं, चूसते चूसते रहते हैं और उसके अंदर जो लिक्विड होता है वो बोन मैरो कहलाता है। उसी बोन मैरो में आरबीसी का क्या होता है, निर्माण होता है, ये वहीं पर फॉर्म होती है।
Protein, iron, vitamin B twelve और फॉलिक एसिड आपके आरबीसी के निर्माण में सहायक हैं। ये चीज़ें आपकी आरबीसी के निर्माण में सहायक हैं। कौन क्या क्या? Proteins, vitamin sorry vitamin B twelve, iron, folic acid, ये आपके आरबीसी के निर्माण में क्या करती हैं? सहायता करती हैं। इसकी जो मृत्यु होती है, इसकी जो डेथ होती है वो कहाँ होती है? वो लीवर और स्प्लीन में। लीवर यानी यकृत में होती है या फिर आपका प्लीहा या स्प्लीन में होती है। इसलिए यकृत और प्लीहा को आरबीसी का कब्रिस्तान बोलते हैं। देखो, निर्माण तो होगा इसका बोन मैरो में, ठीक है। मृत्यु कहाँ होगी? लीवर में और स्प्लीन में। और इसी वजह से आपका यकृत को या फिर आपका प्लीहा को आरबीसी का कब्रिस्तान या ग्रेवयार्ड कहा जाता है। सारे पॉइंट मेन है, सारे पॉइंट बार बार एग्जाम में पूछे गए हैं। डब्ल्यूबीसी, अगर हम डब्ल्यूबीसी की बात कर रहे हैं, डब्ल्यूबीसी को क्या बोलते हैं? ल्यूकोसाइट्स। बस ये नाम आपको ध्यान रखना है। देखो, आरबीसी आपका एरिथ्रोसाइट्स था, ये ल्यूकोसाइट्स है। ल्यूकोसाइट्स कहा जाता है, ये संक्रमण से लड़ते हैं और हमें बीमारियों से बचाते हैं। इनका मेन फंक्शन यही है कि ये क्या करेंगे, ये इन्फेक्शन से फाइट करते हैं, इन्फेक्शंस के अगेंस्ट हमारी बॉडी को क्या करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं। ये इनका मेन फंक्शन है। आरबीसी का मेन फंक्शन था CO2 और आपका ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करना। इनका मेन काम क्या है? हमारी बीमारियों को प्रोटेक्ट करना, बीमारियों से हमारे शरीर को क्या करना, प्रोटेक्ट करना। निर्माण देखते हैं, निर्माण इनका बोन मैरो में, ठीक है। दूसरा होता है लिम्फ नोड, जो हमारे बॉडी में लिम्फ नोड होते हैं वहां होता है, और कभी कभी ये यकृत और प्लीहा, स्प्लीन और लिवर में भी इनका निर्माण होता है, ठीक है। आरबीसी का निर्माण केवल और केवल आपका बोन मैरो में था और इनका बोन मैरो के साथ साथ लिम्फ नोड में, लीवर में और स्प्लीन में होता है। लाइफ स्पैन बहुत शॉर्ट होता है और लाइफ स्पैन इनका कितना है? टू टू फोर डेज, दो से चार दिन इनका लाइफ स्पैन है और उसके बाद ये अपने आप ऑटोमेटिक क्या हो जाती है, मर जाती हैं। मृत्यु इनकी रक्त में ही हो जाती है, ब्लड में ही इनकी मृत्यु हो जाती है। मुख्य कार्य वही जो ऊपर बताया भी था, मेन फंक्शन क्या है आपका? शरीर को रोगों के रोगों के संक्रमण से बचाना। शरीर को किससे बचाना है? रोगों के संक्रमण से बचाना है। ये आपका मेन कार्य है डब्ल्यूबीसी का। टाइप्स ऑफ डब्ल्यूबीसी। डब्ल्यूबीसी के आकार के आधार पर, उनके साइज के आधार पर इसे पांच पार्ट में डिवाइड किया गया है, ठीक है। कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है? पांच पार्ट में डिवाइड किया गया है। और वो जो पांच पार्ट हैं वो है आपके न्यूट्रोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स, ईसोफिल्स, ठीक है, eosinophils, basophils, monocytes and lymphocytes. ये आपके पांच पार्ट हैं किसके, डब्ल्यूबीसी के। अब अगर हम बात करें इन पांच पार्ट की, तो इन पांच पार्ट में आपका लिम्फोसाइट्स मेन है, जिससे बार बार आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, बढ़ते हैं लिम्फोसाइट्स की ओर। लिम्फोसाइट्स ये कोशिकाएं डब्ल्यूबीसी का फोर परसेंट बनाती है। जो हमारी पूरी डब्ल्यूबीसी है, डब्ल्यूबीसी का ओनली कितना, फोर परसेंट आपका लिम्फोसाइट्स है। ओनली फोर परसेंट, फोर परसेंट आपका लिम्फोसाइट्स है। लिम्फोसाइट्स दो रूपों में उपलब्ध हैं, बी कोशिकाएं और टी कोशिकाएं, बी सेल्स और टी सेल्स। ये नाम आपने सुने होंगे। जब किसी व्यक्ति को एचआईवी हो जाता है तो उसकी जो टी सेल्स होती हैं वो डिस्ट्रॉय होने लगती हैं। टी सेल उसकी डिस्ट्रॉय हो जाती हैं और जिस कारण उसकी रोगों से लड़ने की क्षमता बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। ठीक है, तो अब लिम्फोसाइट्स आपकी आ, कितने कोशिकाओं से, सॉरी लिम्फोसाइट्स में कौन कौन सी कोशिकाएं हैं आपकी, बी कोशिकाएं, बी सेल्स और टी सेल्स। ये आपकी दो सेल्स हैं, बी सेल्स और टी सेल्स। अब अगर हम बात कर रहे हैं बी सेल क्या करती हैं, ये एंटीबॉडीज बनाती हैं। बी सेल्स क्या करती हैं, एंटीबॉडीज बनाती हैं, जो आपकी एंटीबॉडीज है जो हमारे शरीर की रोगों से रक्षा करने में हेल्प करती है। टी सेल्स, टी सेल्स को भी दो पार्ट में डिवाइड किया गया, फर्दर टी सेल्स को भी दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया, हेल्पर टी सेल और आपका साइटोनिसिक्स टी सेल। ठीक है, एक तो आपका हेल्पर टी सेल और एक आपका साइटो टॉक्सिक टी सेल। अब अगर हम बात करें इन दोनों सेल्स की, तो ये जो सेल्स हैं आपके टी सेल्स, टी सेल्स जैसी आपका एचआईवी जैसी बीमारी हो जाती है आपको, एक्वायर्ड ह्यूमन मतलब सॉरी ह्यूमन एक्वायर्ड या इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम जैसी बीमारी हो जाती है, सेक्सुअल ट्रांसमिशन जैसी बीमारी अगर हो जाती है, तो उस केस में टी सेल्स आपकी ऑलमोस्ट ख़त्म हो जाती हैं। जब टी सेल्स आपकी ऑलमोस्ट ख़त्म हो जाती है तो फिर होता क्या है, ये जो एंटीबॉडीज़ बनाने में हेल्प करती हैं बी सेल्स की, तो बी सेल्स को एंटीबॉडीज़ बनाने में जब ये हेल्प करेंगी तो वो हेल्प नहीं हो पाती प्रॉपर तरीके से, और उस वजह से जो बी सेल्स है वो भी धीरे धीरे अपने फंक्शन को लो कर, फंक्शन को क्या कर देती हैं, बंद कर देती हैं। और जब वो अपने फंक्शन को बंद कर देती हैं तो उस केस में जितनी भी बाह्य बीमारियां हमारी बॉडी पर अटैक करेंगी, तो अटैक करने के दौरान, उस दौरान हमारी बॉडी के द्वारा इम्यूनिटी जो सिस्टम है, ठीक है, जो इम्यून सिस्टम है वो इम्यून सिस्टम आपका नहीं बन पाता और वो बीमारियां हमारे शरीर पर डायरेक्टली अटैक करने लगती हैं और उससे आदमी बीमार और बीमार फिर और बीमार और धीरे धीरे वो क्या होता है, मर जाता है। एचआईवी के केस में दोनों सेल्स आपकी खत्म हो जाती हैं, बी सेल और टी सेल्स।
ब्लड प्लेटलेट्स। जो आपका ब्लड का लास्ट वन कॉन्स्टिट्यूएंट था वो था आपका ब्लड प्लेटलेट्स, ठीक है। ब्लड प्लेटलेट्स को हम थ्रोम्बोसाइट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? थ्रोम्बोसाइट्स। अगर हम थ्रोम्बोसाइट्स की बात करें, ये साइज में छोटे होते हैं, ठीक है, आकार इनका राउंड होता है या ओवल शेप में होता है, और ये आपकी कलर लेस सेल्स होती हैं, मतलब रंगहीन कोशिकाएं होती हैं। और आ, अगर हम बात करें निर्माण कहाँ होता है इनका, बोन मैरो में। ये भी कहाँ बनती है आपकी? बोन मैरो। इनका निर्माण भी आपका बोन मैरो में है। इसमें इसकी खास बात, they do not have a nucleus. RBC की तरह इसमें भी न्यूक्लियस नहीं होता है, डब्ल्यूबीसी में न्यूक्लियस होता है, लेकिन इसमें भी आपका न्यूक्लियस या नाभिक नहीं होता। और कटने या घाव लगने पर यह रक्त को जमने में मदद करती है, जिसके कारण खून का बहना रुक जाता है। अब जब आपका आ, कोई घाव हो जाता है शरीर पर, कोई भी आपका इंजरी हो जाती है, कट जाता है, तो उस केस में जब ब्लड आपका फ्लो करने लगता है तो ये क्या करती हैं ब्लड प्लेटलेट्स, वहाँ पर उस ब्लड का थक्का बनाने में क्या करेंगी, हेल्प करेंगी। किसकी तरह? थ्रोम्बोसाइट्स की तरह, ठीक है, सॉरी फाइब्रोनोजन की तरह। फाइब्रोनोजन जो प्रोटीन है वो आपकी किसमें पाई जाती है? प्लाज्मा में। उस प्रोटीन की तरह थ्रोम्बोसाइट्स सेल भी क्या करती हैं, ब्लड का क्लम्पिंग, ब्लड कोगुलेशन या फिर आपका ब्लड क्लोटिंग में हेल्प करती हैं, ठीक है। आगे आ, ये हम देख ही चुके हैं, इसमें केंद्रक नहीं होता, इसका निर्माण बोन मैरो में है। लाइफ स्पैन की अगर बात करें तो 3 से 5 दिन होता है और डेथ इसकी कहाँ हो जाती है? स्प्लीन में हो जाती है। जो आपका स्प्लीन है, प्लीहा है, वहीं पर इसकी डेथ हो जाएगी, ठीक है। ये खास बात है किसकी। अब एक उसमें देख लेते हैं शॉर्ट में, देखो आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स। बर्थ कहाँ पर हो रहा है? बोन मैरो, इसका ही बोन मैरो, इसका ही बोन मैरो। देखो जन्म इनका सबका बोन मैरो में है, जन्म इनका सबका बोन मैरो में है। बस अगर हम बात करें डब्ल्यूबीसी की, तो डब्ल्यूबीसी का बोन मैरो के साथ साथ और कहाँ पर? लिम्फ नोड, कभी कभी लीवर में भी, कभी कभी स्प्लीन में भी, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है, इसका जन्म हो जाता है। इन अगर हम बात करें डेथ, मृत्यु कहाँ हो रही है, मृत्यु देखो कहाँ होगी इसकी, स्प्लीन।
और लीवर। इसकी मृत्यु कहाँ होगी? स्प्लीन में। ठीक है, कितना कॉमन है, कहाँ पर हो रही है? स्प्लीन में। और इसकी कहाँ हो जाती है? इसकी ब्लड में ही हो जाती है। बस ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ये जो टेबल सी बनाई मैंने, ये आपको ध्यान रखनी है कि आरबीसी जन्म इनका सबका कॉमन है, bone marrow bone marrow bone marrow. RBC की मृत्यु स्प्लीन और लीवर में, प्लेटलेट्स की स्प्लीन में, और डब्ल्यूबीसी की कहाँ हो जाती है? रक्त में हो जाती है, ब्लड में हो जाती है। बस ये खास बात है, यही आपको ध्यान रखना है। अगर हम इनके आ, बात कर रहे हैं कि इसकी लाइफ की अगर हम बात कर रहे हैं तो इसका सौ से एक सौ बीस दिन। अगर डब्ल्यूबीसी का हम बात कर रहे हैं दो से चार दिन या दो से पाँच दिन, और इसकी अगर हम बात कर रहे हैं जैसे तीन से पाँच दे रखा तो कहीं कहीं ये पाँच से आठ दिन भी दिया होता है, वो कोई नहीं है। तो सबसे ज़्यादा कार्य जीवन काल आपका आरबीसी का है, सबसे कम आपका डब्ल्यूबीसी का है, उसके बाद आपका किसका, प्लेटलेट्स का है। तो ये आपको ध्यान रखना है, बस यही खास बात है इनकी। काम क्या है आरबीसी का? ऑक्सीजन एंड सीओ2 का ट्रांसपोर्टेशन। ठीक है, ये क्या करेगी? ये जो डब्ल्यूबीसी है, डब्ल्यूबीसी का मेन काम क्या होता है? डब्ल्यूबीसी का रोगों से संक्रमण, मतलब संक्रमण से हमारे शरीर की रक्षा करना। प्लेटलेट्स क्या करेगी? रक्त का थक्का बनाना, और ये रोगों से रक्षा। ये शॉर्ट चीज़ें आपको याद होनी चाहिए, बस ये मेन काम है आपका, यही आपका मेन ब्लड है। ब्लड ग्रुपिंग, कार्ल लैंडस्टीनर ने 1902 में पहली बार ब्लड को क्लासिफाइड किया। ठीक है, अब क्लासिफाइड क्यों किया? कार्ल लैंडस्टीनर ने देखा कि भाई पहले क्या होता था, चोट लग जाती थी, तो चोट लगने पर आपका आ, जैसे चोट लगी, ब्लड की कमी हुई, तो फिर उसके घर वालों को, जैसे जिस व्यक्ति को चोट लगी तो उसके घर वालों के ब्लड को आ, उस व्यक्ति की बॉडी में इंसर्ट कर दिया जाता था रक्त की कमी होने पर। और ऐसा आ, देखा गया कि आपका कभी-कभी तो वो व्यक्ति बच जाया करता था जिसे ब्लड की कमी है, और कभी-कभी वो व्यक्ति आपका मर जाया करता था। तो फिर बाद में कार्ल लैंडस्टीनर जो साइंटिस्ट थे, इन्होंने सोचा कि भाई ऐसी क्या प्रॉब्लम आ रही है कि व्यक्ति के परिवार के लोग ही जब उसे ब्लड देते हैं, उसके परिवार के लोगों का ही रक्त चढ़ाया जाता है, तो उस केस में व्यक्ति नहीं बच पा रहा है। तो फिर उसने देखा कि पूरी दुनिया के ब्लड को उसने हज़ार से ज़्यादा सैंपल कलेक्ट किए, और सैंपल कलेक्ट करने के बाद उसने पाया कि सबका ब्लड क्या है, अलग है। और उसने फिर उन सारे सैंपल के आधार पर ये बताया कि जो ब्लड ग्रुप हैं आपके, वो ब्लड ग्रुप आपके कितने हैं, चार मेजर ब्लड ग्रुप हैं। ठीक है, कितने मेजर ब्लड ग्रुप हैं? चार मेजर ब्लड ग्रुप हैं। और उसमें भी उसने एक चीज़ पाया कि उसने उसमें फैक्टर और चेक करे, फैक्टर और चेक करे कि फैक्टर में क्या देखा उसने कि नेगेटिव कौन सा है, पॉजिटिव कौन सा है। ये फैक्टर उसने यहाँ नहीं, ये फैक्टर 1940 के आसपास उसने देखे थे। कब? जब कार्ल लैंडस्टीनर ने चार ब्लड ग्रुप बना दिए।
ए बी, ए बी और ओ, ये चार ब्लड ग्रुप बना दिए उसने। चार ब्लड ग्रुप बनाने के बाद में ये कहा कि भाई ए का ब्लड आपका ए को जाएगा, बी का ब्लड ग्रुप आपका बी को जाएगा, और जो ओ है ओ का किसे जाएगा, ओ को जाएगा, और ए बी का जो ब्लड ग्रुप है वो किसे जाएगा आपका, ए बी को जाएगा। लेकिन उसने एक चीज़ और देखा कि जो ए है वो अपना ब्लड ग्रुप और किसे दे सकता है, ए बी को भी दे सकता है, ये उसने देखा। बी है वो किसे दे सकता है, ए बी को दे सकता है। फिर उसने देखा कि ओ है, ओ ए को भी दे सकता है, बी को भी दे सकता है और ए बी को भी दे सकता है। ए बी जो है वो ए बी बस केवल और केवल किसे दे सकता है, वो आपका ए बी को दे सकता है। ये बात आपकी किसने बताई, कार्ल लैंडस्टीनर ने। देखो दोबारा ध्यान से समझो, ए दे सकता है केवल ए को, ठीक है, और ए बी को। बी दे सकता है आपका बी को और ए बी को। ओ दे सकता है ओ को, ए को, बी को और ए बी को। और ए बी किसे दे सकता है आपका, केवल ए बी को दे सकता है। लेकिन जब ये तो हो गया आपका डोनेट करना, डोनेट मतलब दान करना। जब बात लेने की आएगी, जब बात लेने की आएगी तो ए ब्लड किससे ले सकता है, ए ले सकता है आपका ए से और ओ से। ए ए से ले सकता है, ओ से। बी किससे ले सकता है, बी बी से ही ले सकता है और आपका ओ से ले सकता है। ओ किससे ले सकता है, ओ केवल और केवल ओ से ले सकता है। ए बी की अगर बात करें हम तो ए बी ले सकता है आपका किससे, ओ से भी ले सकता है, ए से भी ले सकता है, बी से भी ले सकता है और ए बी से भी ले सकता है। ये सारे लोग ब्लड दे सकते हैं किसे, ए बी को दे सकते हैं, ठीक है। अब आ, ऐसे देख सकते हैं इसे, एक डायग्राम शायद आगे बना हो, नहीं, इसे इस तरीके से देख सकते हैं। ऐसा बना सकते हैं ए बी ए बी और ओ। ये टेबल आपको बना लेनी है, इंपॉर्टेंट टेबल है ये। ए बी ए बी और ओ। देखो यहाँ पर जब बात आएगी इस टाइप से ले लेंगे इसे, जब बात आएगी ब्लड देने की, ए ए को दे सकता है, ठीक है, ए ए को दे सकता है। ए जो है बी को दे सकता है, नहीं। ए ए बी को दे सकता है, दे सकता है। ए ओ को दे सकता है, नहीं दे सकता। ठीक है, ये कंडीशन है। जब बी की बात आएगी तो बी आपका किसे देगा? बी जो है अपना ब्लड किसे दे सकता है भाई? बी अपना ए को दे सकता है, नहीं। बी बी को दे सकता है, ठीक है। बी आपका ए बी को दे सकता है, दे सकता है। बी ओ को दे सकता है, नहीं दे सकता। अब ए बी की बात आएगी तो ए बी ब्लड किसे दे सकता है? ए को नहीं, बी को नहीं, केवल किसे दे सकता है? ए बी को दे सकता है। ओ को दे सकता है, नहीं दे सकता। जब बात आएगी ओ की तो ओ ए को भी दे सकता है, ओ किसे बी को भी दे सकता है, ओ आपका ए बी को भी दे सकता है, ओ आपका ओ को भी दे सकता है। देखो यहाँ पर इस टेबल से एक चीज़ देखो आप, एक चीज़ निकल कर यहाँ से आई कि जब बात आई है ब्लड देने की तो ओ सभी को ब्लड डोनेट कर सकता है, ठीक है, और ए बी जो है आपका, ए बी सभी से क्या कर सकता है, ब्लड ले सकता है। तो हम यहाँ बात कर रहे हैं रिसीवर की और यहाँ बात कर रहे हैं हम डोनर की, दान दाता, और ये क्या है आपका दानग्राही। तो इस चीज़ से एक चीज़ निकल कर आई कि देखो यहाँ पर सबसे बड़ा दानदाता कौन हुआ आपका? ओ। ओ सबको ब्लड दे सकता है, तो ओ को क्या कहा गया? यूनिवर्सल डोनर। और इसे ए बी को क्या बोल दिया? यूनिवर्सल रिसीवर। मतलब यूनिवर्सल आपका आ, वो रिसीवर हो गया और ये आपका यूनिवर्सल डोनर हो गया, क्योंकि ओ सबको दे सकता है और ए सबसे ब्लड ले सकता है। ये बात आपकी किसने, कार्ल लैंडस्टीनर ने 1902 में बताई। ये बात 1902 में बताई कार्ल लैंडस्टीनर ने, ठीक है। तो अब जब हम इस सारे ग्रुप को फॉलो कर रहे थे, इस सारी चीज़ों को जब हम देख रहे थे, तो उस टाइम पे क्या हुआ, ए का जो ब्लड था वो आपका ए को चढ़ा दिया गया, ए बी को चढ़ा दिया गया, लेकिन कुछ केसेस में ऐसा हुआ कि फिर भी मरीज़ की जान, पेशेंट की जान नहीं बची। तो फिर बाद में कार्ल लैंडस्टीनर को लगा कि भाई फिर भी ऐसी क्या प्रॉब्लम आ रही है कि आ, मैंने जो एक्सपेरिमेंट किया था, मैंने जो ग्रुपिंग बनाई थी, वो चार ग्रुप बनाए थे ब्लड ग्रुप, तो इसके बाद भी क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो नाइनटीन फोर्टी, उन्नीस सौ चालीस के आसपास अगेन उसने रिसर्च की और रिसर्च करने के बाद उसने पाया, रिसर्च उसने की मंकियों में, बंदरों में की, रिसर्च मंकी में, तो उसने पाया कि ब्लड में भी आपके आयंस होते हैं, ब्लड में भी आपके नेगेटिव आयंस और पॉजिटिव आयंस होते हैं, ठीक है। नेगेटिव आयंस वाले का ब्लड नेगेटिव वाले को दिया जा सकता है, पॉजिटिव वाले का ब्लड पॉजिटिव वाले को दिया जा सकता है। तो उससे आपका एक फैक्टर निकल कर आया जिसे हमने क्या कहा, आर एच फैक्टर, जिसे क्या कहा, आर एच फैक्टर। और इस आर एच फैक्टर की खोज के लिए कार्ल लैंडस्टीनर को नोबेल प्राइज भी मिला, ठीक है। फिर उसने बता दिया भाई कि ए में भी क्या है, ए में भी आपका दो होंगे, एक ए प्लस होगा, एक ए माइनस होगा, एक ओ बी प्लस होगा, एक बी माइनस होगा, एक ओ प्लस होगा, एक ओ माइनस होगा। तो जब हम यूनिवर्सल डोनर की बात कर रहे हैं ओ में, तो यूनिवर्सल डोनर भी इसमें ओ में कौन सा होता है, ओ माइनस। ओ माइनस वाला जो है ये सभी को ब्लड दे सकता है, लेकिन सभी से ब्लड नहीं ले सकता। ये आपका सभी को ब्लड दे सकता है, सभी से ब्लड नहीं ले सकता। तो इस वजह से ये यूनिवर्सल डोनर है, ये सबको ब्लड दे सकता है। कौन सा, ओ माइनस। तो अब वो टेबल देख लेते हैं पीछे की, ठीक है। If your blood type is, यहाँ पर दे रखा है कि आपका ब्लड टाइप ये दे रखा है, यू कैन गिव टू, मतलब आप इसे दे सकते हो, यू कैन रिसीव फ्रॉम, आप उससे रिसीव कर सकते हो। जैसे ओ पॉजिटिव, ओ पॉजिटिव जो है आपका जिसका ब्लड ग्रुप, वो ब्लड दे सकता है किसे, ओ पॉजिटिव को दे सकता है, ए प्लस को, बी प्लस को, ए बी प्लस को। और दे किससे सकता है, केवल ओ पॉजिटिव से और ओ नेगेटिव से, ओ नेगेटिव और O positive. A positive, A positive को दे सकता है, ए बी पॉजिटिव को दे सकता है, और दे किससे सकता है, A positive, A negative, O positive, O negative से। बी पॉजिटिव, बी वाला ये पूरा लिखा हुआ है, A B positive, A B positive दे सकता है केवल ए बी पॉजिटिव को, ले किससे सकता है, सभी से ले सकता है। तो भाई जब ए बी पॉजिटिव सभी से ले सकता है, यहाँ देखो आप, ए बी पॉजिटिव अगर सभी से ले सकता है तो हम क्या कह सकते हैं इसे, सर्वदानदाता, वो सर्वाग्राही, सॉरी सर्वाग्राही, यूनिवर्सल रिसीव रिसीवर, ठीक है। ये सबसे ले सकता है, कौन ले सकता है, A B positive. O negative, O negative सभी को दे सकता है, केवल ओ नेगेटिव से देगा। तो ओ नेगेटिव जो सभी को दे सकता है तो इसे क्या कहेंगे हम, यूनिवर्सल डोनर, सर्वदाता। ये सभी से ले सकता है, कौन सा ले सकता है, ओ नेगेटिव, ठीक है। ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। ए नेगेटिव किसे दे सकता है, ए नेगेटिव को, ए पॉजिटिव को, A B negative, A B positive. वैसे यहाँ पर बी नेगेटिव ये दे दिया, यहाँ पर A B negative, A B negative जो ब्लड दे सकता है वो आपका ए बी नेगेटिव को, ए बी पॉजिटिव को, और ले किससे सकता है, ए बी नेगेटिव से, A negative, B negative, O negative, ठीक है। तो बस ये दो चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ए पॉजिटिव आपका, ए बी पॉजिटिव आपका सर्वाग्राही है, ओ नेगेटिव आपका क्या है, सर्वदाता है। दोनों बार बार एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, पूछे जा सकते हैं, पूछे गए हैं। ये भी पूछे जा सकते हैं कि कौन किससे ब्लड दे सकता है, किससे ले सकता है। अब आपका आगे देखते हैं, आपके बच्चे का ब्लड ग्रुप क्या होगा या बच्चे का ब्लड ग्रुप क्या होगा अगर माँ बाप का ब्लड ग्रुप ये है, ठीक है। ब्लड ग्रुप के आधार पर आप बच्चे के ब्लड ग्रुप का अंदाज़ा लगा सकते हो, बच्चे के ब्लड ग्रुप को बता सकते हो कि बच्चे का क्या ब्लड ग्रुप होगा, और ये एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछा जाता है। जैसे यहाँ पर फादर का ब्लड ग्रुप दिया है, आ, मतलब बच्चे के फादर का ब्लड ग्रुप है, और यहाँ पर क्या है, मदर्स का ब्लड ग्रुप है, ठीक है। अगर देखो कैसे देखना है, बच्चे के फादर का ब्लड ग्रुप है ए और बच्चे की मदर का ब्लड ग्रुप क्या है, ए। दोनों का ब्लड ग्रुप ए है, तो बच्चे का ब्लड ग्रुप क्या हो सकता है, ए हो सकता है और ओ हो सकता है। बच्चा किस ब्लड ग्रुप का हो सकता है, ए का और ओ का। बच्चे के फादर का ब्लड ग्रुप बी है और बच्चे की माँ का ब्लड ग्रुप ए है, तो बच्चे का ब्लड ग्रुप ए हो सकता है, बी हो सकता है, ए भी हो सकता है और ओ भी हो सकता है, ठीक है। बच्चे का ब्लड ग्रुप आपका ए, सॉरी बच्चे की माँ का ब्लड ग्रुप ए है, बच्चे के बाप का ब्लड ग्रुप ए भी है, तो देखो ए भी, ए के चांस भी है, बी के चांस भी है और ए बी के चांस भी हैं। लेकिन यहाँ ध्यान रखना है, जहाँ ए बी आ जाएगा वहाँ ओ के चांस आपके नहीं होते हैं, ठीक है। जहाँ ए आ जाए, ए बी आ जाएगा वहाँ ओ के चांस नहीं होते हैं। बच्चे का ब्लड ग्रुप ए है, सॉरी मदर का ब्लड ग्रुप ए है, फादर का ओ है, तो बच्चे का या तो ए होगा या फिर आपका ओ होगा। क्लियर है? आगे देखते हैं। मदर का ब्लड ग्रुप बी, फादर का ए, तो अब देखो एक तो ये ले लो आप, बी, बी आ गया, एक आपका ए, ये दोनों आ गए। जब ये दोनों ब्लड ग्रुप होते हैं, ए और बी होते हैं, तो ए बी डेफिनेटली होने की संभावना होती है, तो ए बी आपका होगा ही होगा। और जब आपका ए और बी है तो ओ भी आपका डेफिनेटली हो सकता है। लेकिन जब हम देखते हैं कि बच्चे का बी और फादर का बी, तो बच्चे का बी और फादर का बी तो जाहिर सी बात है बी और ओ, ए बी है तो बच्चे का आ, मतलब फादर का ए बी और मदर का बी, तो ए बी में ए बी, बी भी और ए बी, और ए बी है तो ओ होने के चांस आपके ख़त्म हो गए। ओ है तो ओ में आपका जहाँ ओ होगा वहाँ ए बी नहीं होगा, तो फिर आपका यहाँ ए बी के चांस ख़त्म हो गए, ठीक है। ये टेबल है, इस टेबल के अकॉर्डिंग आप बता सकते हो कि बच्चे का ब्लड ग्रुप क्या होगा अगर आपको बच्चे के माँ और बाप के ब्लड ग्रुप के बारे में पता है, ठीक है। आसान है, क्वेश्चन आपका पूछा जाता है यहाँ से।
R H factor. R H factor मैंने भी आपको बताया भी कि भाई आर एच फैक्टर को डिस्कवर किया गया है 1940 में, किसके द्वारा? लैंडस्टीनर और आपका एस वेनर, ठीक है, ए एस वेनर, ये दोनों आपके, या वीनर भी लिखा होता है, ये दोनों आपके साइंटिस्ट थे। इनके द्वारा रिसस मंकीज में जब पहली बार एक्सपेरिमेंट किया गया तो उससे पता चला आर एच फैक्टर का रोल, कि आर एच फैक्टर क्या रोल करता है और उसका क्या प्रभाव पड़ता है, और इसके लिए ना नोबेल प्राइज भी मिला था। किसमें पाया गया ये आपका रिसस बंदर में। फिर पुरुषों में जिन लोगों में यह एंटीजेंस नहीं होता उनके रक्त को आर एच नेगेटिव बोलते हैं। जिसमें आपका ये एंटीजेंस नहीं होता है, ठीक है, उनके ब्लड को क्या बोलते हैं, आर एच नेगेटिव कहेंगे। अब इसका यूज क्या है, देखो, यदि महिला आर एच प्लस है और पुरुष आर आपका आर एच प्लस है, दोनों का जो आर एच फैक्टर है वो सेम है, तब कोई दिक्कत नहीं होगी, तब आपकी बच्चे में कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर आपका महिला का आर एच नेगेटिव है, पुरुष का आर एच नेगेटिव है, उस टाइम भी कोई प्रॉब्लम आपकी नहीं होगी, दोनों केस आपके सही केस हैं। अगर महिला का आर एच प्लस है और पुरुष का आर एच नेगेटिव है, ठीक है, तो उसमें होता क्या है, अगर आ, महिला का आर एच प्लस है और पुरुष का नेगेटिव है, तब भी उस टाइम भी कोई प्रॉब्लम होने के चांस कम है। आगे, यदि महिला का जो आर एच है वो नेगेटिव है और पुरुष का आर एच पॉजिटिव है, तो बच्चा आर एच पॉजिटिव या नेगेटिव हो सकता है, इसलिए महिला को आर एच इम्यून ग्लोबिन इंजेक्शन लगवाना चाहिए। अब होता क्या है, देखो इसका सार ये निकल कर आता है, जो पुरुष है आपका, अ, अगर महिला का आर एच आपका नेगेटिव है फीमेल, दूसरा जो मेल है आपका उसका आर एच क्या है, पॉजिटिव है, तो जो फर्स्ट बेबी होगा, फर्स्ट चाइल्ड नो प्रॉब्लम, पहले चाइल्ड में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है, ये स्थिति है। अगर अगर बात कर रहे हैं हम सेकंड की, तब क्या होगा, ब्लड क्लम्पिंग, ब्लड क्लम्पिंग हो जाएगी, रक्त आपका जम जाएगा, रक्त आपका जम जाएगा। होगा क्या, सेकंड बच्चे के केस में जब सेकंड वाला केस होता है, अगर पुरुष का आर एच पॉजिटिव है, महिला का जो आर एच है, फीमेल का आर एच नेगेटिव है, और उसके बाद में होता क्या है, आ, उन दोनों के आर एच का ये इफेक्ट पड़ेगा कि जो उनका बेबी होगा, बेबी जब वो आपका एम्ब्रियो स्टेट में होगा, भ्रूण अवस्था में होगा, तो वहाँ पर ब्लड क्लम्पिंग या ब्लड एक्यूमुलेशन वाली स्थिति क्रिएट हो जाती है, और उस केस में वो बच्चा क्या है, वो आपका गर्भाशय में ही उसकी मृत्यु हो जाती है। गर्भाशय में क्या हो सकती है, मृत्यु हो सकती है।
और उससे बचने के लिए, उससे बचने के लिए किसका, इम्यून ग्लोबिन इंजेक्शन का यूज करना पड़ता है। ये जो आर एच इम्यून ग्लोबिन है इसका इंजेक्शन लगवाना पड़ेगा, तभी आपका बच्चा हेल्दी हो सकता है, ठीक है। मोस्टली केसेस में ऐसा बहुत होता है कि जिनका एक ही बच्चा होता है, वन चाइल्ड पेरेंट होते हैं वो, और जब एक बच्चा होता है तो एक बच्चा होने के बाद में उनके और बच्चे नहीं हो पाते, तो वो और बच्चे अगर होते हुए तो उनकी डेथ हो जाती है एम्ब्रियो स्टेट में। किस वजह से? आर एच फैक्टर की वजह से। तो ये चीज़ भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि आ, शादी होने के बाद में ये पता होना चाहिए आपको कि आपका आर एच पॉजिटिव है या नेगेटिव है, या आपके पार्टनर का जो आर एच है वो कैसा है, वो नेगेटिव है या पॉजिटिव है, ठीक है। उससे आने वाली जो जनरेशन है आपकी, आपके जो होने वाले बच्चे हैं उन बच्चों का पता चलेगा कि उन बच्चों का जो इम्यून सिस्टम है वो कैसा है, किस पर डिपेंड करता है आपका आर एच पर। और इसी खोज के लिए कार्ल लैंडस्टीनर को और बीनर को क्या मिला था, नोबेल प्राइज मिला था। नेक्स्ट, ये था आपका ब्लड के बारे में, रक्त के बारे में, ठीक है। अब ब्लड से ही रिलेटेड बढ़ते हैं अगले टॉपिक की ओर। टॉपिक है आपका ब्लड सर्कुलेशन, ठीक है। ब्लड का सर्कुलेशन, जो रक्त है आपका वो हमारी बॉडी में क्या करता है, सर्कुलेट करता है, संचरित होता है। और उसे संचरित करने के लिए, उसे सर्कुलेट करने के लिए जिस ऑर्गन की नीड होती है वो ऑर्गन है आपका हार्ट, ठीक है। वो ऑर्गन आपका क्या है, हृदय है। अब जैसे आप सभी को पता है कि भाई बॉलीवुड, जो हमारा बॉलीवुड में बहुत सारे गाने बन बने हैं आपके, और वहाँ पर बताया जाता है कि जैसे दिल के टुकड़े टुकड़े करके चल दिए, ठीक है। और जैसी कोई जिसका लव फेलियर होता है तो लव फेलियर होने के बाद वो गाने जो सुनता है तो वो दिल से संबंधित या फीलिंग को ये कहते हैं कि जो फीलिंग है आपकी वो फीलिंग किससे रिलेटेड है, हार्ट से रिलेटेड है। तो हार्ट का जो काम है वो फील करना नहीं होता है, वो महसूस करना नहीं होता है। हार्ट का काम होता है ब्लड को पंप करना। पंप करने का ही काम ब्लड हार्ट का है, बाकी और कोई काम हार्ट का नहीं है, ठीक है। जो फीलिंग्स होती हैं, जो आपका सोरो या अगर हम बात करें जॉय, मतलब खुशी, हंसी, दुख, ठीक है, ये सारी फीलिंग्स आपकी ब्रेन का काम होता है, मस्तिष्क का काम होता है। हार्ट का काम क्या होता है, ब्लड को क्या करना, ब्लड को पंप करना, ठीक है। अब देखते हैं ब्लड, ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम। अब ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम में यहाँ पर आपका ये हार्ट है, ये हृदय है, और हृदय में क्या है आपका, फोर चैम्बर होते हैं। कितने चैम्बर हैं आपके, चार चैम्बर, ठीक है, जिन्हें हम कक्ष बोलते हैं। ये चार कक्षों से मिलकर बना है। अब देखो यहाँ पर चैम्बर आपको दिखाई दे भी रहे होंगे। देखो पहला पहला चैम्बर है आपका राइट एट्रियम, दायां आलिंद, ये पहला चैम्बर है। दूसरा अगर हम चैम्बर की बात करें, ये फर्स्ट चैम्बर है आपका। दूसरा चैम्बर है आपका राइट वेंट्रिकल, राइट वेंट्रिकल, ठीक है, ये आपका सेकंड चैम्बर है, ठीक है, जिसे हम दायां निलय बोलेंगे। उसके बाद में जब आप इधर देखेंगे लेफ्ट एट्रियम, ये थर्ड वन हो गया, और उसके बाद में आपका लेफ्ट वेंट्रिकल, ये फोर्थ वन हो गया, ये आपका फोर्थ। चार चैम्बरों से मिलकर बना है आपका हृदय। कितने चैम्बर हो गए आपके? चार। राइट एट्रियम, फिर लेफ्ट एट्रियम, फिर उसके बाद में राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल। अब उसके बाद जब आपका ब्लड यहाँ आता है, देखो इस वाले चैम्बर से इस वाले चैम्बर में जाता है, राइट वेंट्रिकल में जाता है, तो इन दोनों के बीच में एक कपाट है, इन दोनों के बीच में एक बाल्ब है, और उस बाल्ब की अगर हम बात करें तो वो आपका कैसा बाल्ब है? वो आपका ट्राइकस्पिड वाल्व है, ठीक है। कैसा वाल्व है आपका? ट्राइकस्पिड। हिंदी में क्या बोलेंगे? त्रिवलनीय। देखो यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे। अब देखो राइट एट्रियम और लेफ्ट सॉरी राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में जो वाल्व है वो कैसा है आपका? वो आपका त्रिवर्णीय है, ठीक है, ट्राइकस्पिड है। अगर हम बात करें यहाँ पर लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में जो वाल्व है, वो जो वाल्व है वो आपका डाइकस्पिड है। ये जो वाल्व है आपका ये वाला, ये कैसा है आपका? डाई, डाई मतलब द्विवलनीय, वलनीय, इसमें दो वलय हैं आपकी। ये आपका द्विवलनीय वाल्व है, ये आपका त्रिवलनीय वाल्व है, ठीक है। अब उसके बाद जब हम ऊपर की स्ट्रक्चर में देखते हैं, ये है आपका ऊपर का, इसे बोलते हैं सुपीरियर वेना कावा। देखो एक एक चीज आपको मेरे अकॉर्डिंग देखनी है, जैसे मैं बता रहा हूँ, सुपीरियर वेना कावा, ठीक है। जब आप नीचे देखेंगे ये इंफीरियर वेना कावा है। अब सुपीरियर वेना कावा और इंफीरियर वेना कावा होता क्या है? हमारी बॉडी के लेफ्ट साइड में यहाँ पर हार्ट होता है मोस्टली केसेस में, रेयर केस में राइट साइड में होता है, मोस्टली केसेस में आपका 99% इधर होता है। तो जब इधर हार्ट होता है तो हार्ट का काम क्या है? ब्लड को पंप करना। पंप करना मतलब उसमें आ, जो हमारे शरीर में जब खून बनता है, ब्लड बनता है, तो दो टाइप का ब्लड होता है। देखो पहले हम ब्लड देख रहे हैं तब ये और अच्छे से समझ आ जाएगा, डीऑक्सीजनेटेड और ऑक्सीजनेटेड। ये होता है आपका शुद्ध और ये आपका अशुद्ध रक्त। इसमें मात्रा होती है CO2 की और इसमें मात्रा होती है ऑक्सीजन की, ठीक है। कितने टाइप का हो गया आपका? दो प्रकार का हो गया। एक में मात्रा होती है आपकी ऑक्सीजन की और एक में मात्रा होती है आ, किसकी? CO2 की, ठीक है। शुद्ध वाला रक्त और ये। अब देखो आ, जो हमारा हार्ट है, ये स्ट्रक्चर होगी उसकी, ये मान लो। कितने वाल्व हैं इसमें? इसमें आपके चार चैम्बर हैं। तो ये जो ऊपर आपका सुपीरियर वेना कावा है और इंफीरियर वेना कावा है, इनसे ब्लड हमारे शरीर में आएगा, इनसे ब्लड हमारे शरीर में आएगा। ये फर्स्ट चैम्बर हो गया, फर्स्ट, ये सेकंड, थर्ड, फोर्थ। अब ऐसा समझो आप, ठीक है। इनसे ब्लड किस में आएगा? हमारे हार्ट में आएगा। और ये जो ब्लड इस हार्ट में आता है, ये वो होता है जिसमें क्या, किसकी मात्रा होती है? CO2 की मात्रा। इसमें किसकी मात्रा है? CO2 की मात्रा है। अब देखो, समझो बिल्कुल ध्यान से, ये पूरी स्ट्रक्चर आपकी हार्ट है। इस हार्ट में ब्लड CO2 वाला ब्लड यहाँ पर आएगा फर्स्ट चैम्बर में, फर्स्ट चैम्बर से सेकंड चैम्बर, फिर आपका थर्ड चैम्बर में जाएगा, और थर्ड चैम्बर से आपका जाएगा किस साइड में? इस साइड में बाहर जाएगा, और यहाँ पर होंगे लंग्स। लंग्स मतलब फेफड़े। फेफड़ों से फिर वापस आएगा इधर, और जब वापस आएगा फिर उसके बाद में फोर्थ चैम्बर, और इस फोर्थ चैम्बर के थ्रू जाएगा हमारी बॉडी में। इस फोर्थ चैम्बर के थ्रू हमारी बॉडी में जाएगा, और जब बॉडी में जाएगा तब उसमें किसकी मात्रा होगी? ऑक्सीजन की। तब किसकी मात्रा होगी? ऑक्सीजन की। देखो दोबारा, CO2 वाला ब्लड है जो अशुद्ध रक्त है, वो हमारे हार्ट में आया और हमारे हार्ट ने उसे पंप करा, संकुचित करा और फेंक दिया बाहर। और बाहर फेंकने मतलब वो लंग्स में गया, और लंग्स ने क्या करा? प्यूरिफाई। प्यूरिफाई मतलब शुद्ध। हमारे ब्लड को, रक्त को शुद्ध कौन करता है? फेफड़े शुद्ध करते हैं। हृदय का काम शुद्ध करना नहीं है, हृदय का काम पंपिंग करना है, ठीक है। हृदय का काम पंपिंग करना है, शुद्ध करना किसका काम है? आपका फेफड़ों का काम है, ठीक है। तो जब हमारे शरीर में रक्त आता है तो वो किसके द्वारा आता है? सुपीरियर वेना कावा और इंफीरियर वेना कावा। इसके ऊपर का जो ब्लड आएगा वो सुपीरियर वेना कावा, नीचे का जो ब्लड आएगा वो इंफीरियर वेना कावा, ठीक है। अब जिन वेन्स में, जिन सिराओं में, जिनमें रक्त आता है वो आपकी क्या कहलाती हैं? रक्त शिराएं। वो क्या कहलाती हैं आपकी? रक्त शिराएं, ठीक है। अब ये जो रक्त शिराएं हैं ये भी दो टाइप की होती हैं, एक तो आपकी रक्त धमनी और एक क्या कहलाएगी आपकी नसें। जो नसें होती हैं, नसों को आ, उनके लिए वेन्स या ब्लड वेन्स कह सकते हो, ठीक है, दो टाइप की होती हैं आपकी। तो उनके माध्यम से रक्त क्या करता है, फ्लो करता है। जो वेन्स होती हैं आपकी, वेन्स में जो रक्त होगा वो आपका अशुद्ध होगा और उसमें जो आर्टरीज होंगी इन्हें क्या बोलते हैं, ब्लड आर्टरीज, इसमें आपका जो होगा शुद्ध होगा। ठीक है, तो अब स्ट्रक्चर पर आ जाओ, कहाँ पर है वो। तो देखो यहाँ पर जब हम पूरे हार्ट को देखते हैं तो पूरे हार्ट में आपका चार वाल्व हो गए, चार कपाट हो गए, ठीक है, चार चैम्बर हो गए, एक दो तीन चार। कपाट कितने हो गए, दो, एक आपका ट्राइकस्पिड, एक आपका डाइकस्पिड। अब उसके बाद में सुपीरियर वेना कावा से और इंफीरियर वेना कावा से अशुद्ध रक्त आया। अशुद्ध रक्त के लिए यहाँ पर ब्लू कलर का बना हुआ है, ठीक है। उसके बाद में जब यहाँ पर ब्लड आपका क्या हो जाएगा, ब्लड आपका शुद्ध हो जाएगा। तो शुद्ध होने के बाद में, ब्लड के शुद्ध होने के बाद में फिर ब्लड आपका इसके थ्रू, ये जो आपका पल्मोनरी आर्टरीज है, इनके थ्रू ब्लड आपका पल्मोनरी आर्टरीज के थ्रू बाहर गया, फिर इधर आ जाएगा पल्मोनरी वेन्स के थ्रू अंदर, और उसके बाद ये जो आपका ऊपर दे रखा है ये आपका कैरोटाइड आर्टरीज है, या इसे कह सकते हैं हम सब कैवियन आर्टरीज। इनके थ्रू हमारा ब्लड हमारे शरीर में जाता है, शुद्ध होने के बाद हमारे शरीर में जाएगा। ठीक है, ये स्ट्रक्चर है आपकी हार्ट की। देखो कैसे जाता है, ये यहाँ पर डायग्राम बना हुआ है, डायग्राम से देख लेंगे। पहले इस डायग्राम को पढ़ने से पहले मैं ये बता देता हूँ, एक मिनट। जो ब्लड वेसल्स हैं आपकी, जिनसे ब्लड आपका फ्लो करता है, वो दो टाइप की होती हैं, जो मैंने अभी बताई भी थे आपको। एक है आपकी क्या बोलते हैं आर्टरीज, और एक है आपकी वेन्स। वेन्स को बोलते हैं हिंदी में सिराएं, आर्टरीज को धमनी। जो वेन्स होती हैं आपकी, वेन्स की अगर हम बात करें तो वेन्स में आपका जो ब्लड है वो आपका शुद्ध होता है। वेन्स में जो ब्लड कैरी करती हैं ये ये करती हैं ऑक्सीजनेटेड ब्लड। धमनियाँ जो होती हैं इनमें जो ब्लड होगा आपका, ये आपका शुद्ध, देखो जो रुधिर को रुधिर को हृदय से विभिन्न अंगों में पहुंचाती हैं। कैसा रक्त होगा इनमें, ऑक्सीजनेटेड, ऑक्सीजन वाला। जब आपका ब्लड शुद्ध हो जाता है, शुद्ध होने के बाद में हृदय से उस ब्लड को ये शरीर के सारे भागों में पहुंचाएंगे। अगर हम बात करें सिराए, सिराओं में क्या होता है, ये हमारे शरीर के सारे भागों से ब्लड क्या में पहुंचाती हैं, हृदय में, और इसमें क्या होता है, CO2, ये अशुद्ध रक्त को फ्लो करती हैं। इसमें शुद्ध रक्त फ्लो होगा, इसमें अशुद्ध होगा। लेकिन इसमें भी एक एक्सेप्शन है। एक होती है आपकी फुसफुस धमनी, ठीक है, जिसे हम बोलते हैं क्या, पल्मोनरी आर्टरीज।
पल्मोनरी आर्टरीज या पल्मोनरी धमनी। पल्मोनरी धमनी में आपका अशुद्ध रक्त होता है, ठीक है। अगर हम बात करें जितनी भी आर्टरीज हैं, जितनी भी धमनियां हैं, सब में ऑक्सीजन होगी, लेकिन पल्मोनरी आर्टरी जो होती है उसमें क्या होता है, उसमें CO2 की मात्रा होती है, वो अशुद्ध रक्त को कैरी करती है। दूसरा, सिराओं की अगर हम बात करें, सिराओं में भी आपका पल्मोनरी सिराएं होती हैं, इसमें क्या होता है, शुद्ध रक्त। देखो सिराओं में जनरली आपका कैसा रक्त है, अशुद्ध, लेकिन पल्मोनरी सिरा में कैसा रक्त है आपका, इसमें आपका शुद्ध रक्त है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, ठीक है। बस ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अगला है आपका कैपिलरीज। अगर कैपिलरीज की बात करें तो these are the thinnest blood vessels, ये सबसे पतली रुधिर कर्णिकाएं होती हैं, रुधिर नलिकाएं होती हैं, और ये क्या करती है, ये आपका प्रत्येक वाहिनी चपटी कोशिकाओं को एक पतली परत से बनी होती है। मतलब जो आपकी आ, ये जो कैपिलरीज होती हैं, कैपिलरीज किससे बनी होती हैं आपकी, ये आपकी सिंगल लेयर, मतलब बहुत ज़्यादा बाल जैसी एक तरीके से कैपिलरी होती है आपकी। कैपिलरी राइज में हम देखते हैं, बाल वगैरह देखते हैं कि एक बाल के थ्रू पानी आपका ऊपर चढ़ता जाता है, वैसे ही आपका कैप ये होती हैं, वाहिनियाँ होती हैं, और इन्हें कैपिलरीज ही कहा जाता है, ठीक है। तो चलो ये अब आपको समझ आ गया होगा। अब देखते हैं कैसे ब्लड आपका शुद्ध होता है। हमारे शरीर से, हमारा जो शरीर है, ये हमारा शरीर है, बॉडी ऑर्गन्स है, इन बॉडी ऑर्गन्स से जो रक्त जाएगा वो अशुद्ध रक्त जाएगा। कैसा रक्त जाएगा आपका, अशुद्ध। और वो जो अशुद्ध रक्त जाएगा वो वेना कावा के थ्रू जाएगा। और ये ब्लड कैसा है आपका, डीऑक्सीजनेटेड, मतलब CO2 वाला ब्लड है। ये ब्लड आपका सबसे पहले कहाँ जाएगा, राइट एट्रियम में, ठीक है। राइट एट्रियम में यहाँ पर एक कपाट लगा हुआ है, ठीक है, एक बाल्ब लगा हुआ है, और ये ट्राइकस्पिड त्रिवर्णीय कपाट है, उससे आपका राइट वेंट्रिकल में जाएगा, फिर उसके बाद में लेफ्ट एट्रियम में जाएगा, और उसके बाद में आपका लेफ्ट वेंट्रिकल में। ये मतलब पूरा चैम्बर क्या है, ये हृदय का है, ये हृदय है आपका। फिर वहाँ से आपका जब हम बात कर रहे हैं यहाँ पर लेफ्ट आर्ट्रियम में, तो लेफ्ट आर्ट्रियम में होता क्या है, लेफ्ट आर्ट्रियम से आपका ब्लड बाहर निकलेगा, लेफ्ट आर्ट्रियम से ब्लड बाहर निकलेगा पल्मोनरी सिरा के द्वारा, और जब पल्मोनरी सिरा के द्वारा निकलेगा तो ये ब्लड कैसा होगा, ऑक्सीजनेटेड ब्लड होगा आपका, CO2 वाला नहीं, O2 वाला ब्लड होगा। यहाँ से नहीं, सॉरी सॉरी सॉरी, इधर देखो आप, <clears throat> ब्लड आपका यहाँ आ गया। यहाँ आने के बाद में जो राइट वेंट्रिकल है पीछे की साइड से, राइट वेंट्रिकल से ब्लड बाहर जाएगा, और जब ये राइट वेंट्रिकल से ब्लड बाहर जाएगा तो ये पल्मोनरी आर्टरीज के थ्रू बाहर निकलेगा, पल्मोनरी आर्टरीज के थ्रू बाहर निकलेगा, और कैसा होगा ये, CO2 वाला। पहुंचेगा कहाँ पर, फेफड़ों में। फेफड़े इसे साफ करेंगे, यहाँ पर CO2 है ब्लड में, यहाँ जब फेफड़े साफ करेंगे तो ऑक्सीजन है। फिर उसके बाद में ये आ जाएगा पल्मोनरी वेन्स में, ऑक्सीजन वाला ब्लड किस में आ जाएगा? लेफ्ट एट्रियम में, और उससे फिर ये हमारे पूरे शरीर में चला जाएगा। उससे कहाँ चला जाएगा? हमारे पूरे शरीर में चला जाएगा। और बाद में अशुद्ध होने पर फिर कहाँ चला जाएगा ये? अशुद्ध होने पर फिर आपका किस में चला जाएगा? राइट एट्रियम में। और यही प्रक्रिया बार बार चलती रहती है, यही प्रक्रिया बार बार चलती रहती है, और इसी प्रक्रिया को क्या बोलते हैं? ब्लड सर्कुलेशन। यही क्या कहलाता है? रक्त का संचरण। ठीक है, देखो यहाँ अगर समझ ना आया हो तो मैं इसका एक डायग्राम बना देता हूँ, उस डायग्राम से समझ आ जाएगा। ये आपका हार्ट है नाशपाती के आकार का, यहाँ पर ब्लड आया CO2, यहाँ पर भी ब्लड में क्या है? CO2। और जिससे ब्लड आ रहा है इसे क्या बोलेंगे? देखो जहाँ से ब्लड आ रहा है इसे बोलते हैं वेन्स, सिराएं। यहाँ भी ब्लड जो आ रहा है किसके द्वारा आ रहा है? सिराओं के द्वारा। ठीक है, यहाँ आ गया, फिर यहाँ से बाहर गया, ये आपके लंग्स, फेफड़े। जब यहाँ से ब्लड जाएगा बाहर तो CO2 होगा उसमें, और ये कहलाएगा आपका पल्मोनरी, पल्मोनरी आर्टरीज, मतलब पल्मोनरी धमनी। इससे ब्लड यहाँ पहुँचा, फिर यहाँ बाहर शुद्ध हो गया। जब शुद्ध होकर आया रक्त तो यहाँ पर इसमें क्या था? ऑक्सीजन था, तो ये कहलाएगा पल्मोनरी वेन्स। ठीक है, पल्मोनरी वेन्स में बस उसके बाद में यहाँ पर आपका एरोटा उससे बाहर चला गया। जब उससे बाहर जाएगा तो वो कैसा होगा आपका? शुद्ध ब्लड होगा, शुद्ध ब्लड होगा। आया कैसा था हमारी बॉडी में? अशुद्ध। ठीक है, जब बाहर जाएगा तो क्या होगा? शुद्ध ब्लड। ये सर्कुलेशन है, ये सर्कुलेशन आपका किसका? ब्लड का। ठीक है।
आगे रक्तचाप, ब्लड प्रेशर होता क्या है? जब हमारा ब्लड का सर्कुलेशन नॉर्मली चल रहा है, ठीक है, नॉर्मली आपका ब्लड फ्लो कर रहा है, तो उसी टाइम पर आपका जो हार्ट होता है, हमारा शरीर होता है, हमारे हार्ट पर अचानक से अगर कोई प्रेशर हो जाता है या प्रेशर पड़ जाता है, दबाव पड़ जाता है, उसे क्या बोलते हैं? ब्लड प्रेशर। देखो, वह दबाव जिस पर हृदय द्वारा शरीर में रक्त को पंप किया जाता है, क्या कहलाता है आपका? रक्त दाब कहलाता है, ब्लड प्रेशर कहलाता है। अधिकतम दबाव जिस पर रक्त संकुचन चरण में मुख्य धमनी के जरिए हृदय से बाहर निकलता है, उसे क्या बोलते हैं? सिस्टोलिक प्रेशर। और उसके बाद जब आपका न्यूनतम दाब या मिनिमम प्रेशर होता है उसे डायस्टोलिक प्रेशर। दो चीज़ें यहाँ पर, एक सिस्टोलिक एक डायस्टोलिक। इसे समझो है क्या लिखा हुआ आप ऐसे यहाँ पर, ये एक मुट्ठी की तरह समझो आप, आ, ये हमारा हार्ट है, ये एक इंजन की तरह काम करता है इस टाइप से। जब आपका आ, प्रेशर कम पड़ेगा, मिनिमम पड़ेगा, तो वो ऐसा हो जाएगा, और जब ज़्यादा पड़ेगा तो वो फैल जाएगा, ठीक है। जब वो आपका सिकुड़ता है उसे डायस्टोलिक बोलते हैं, जब वो आपका फैलाव होता है, एक्सटेंशन होता है, वो आपका सिस्टोलिक है। हृदय जब संकुचित होगा तो ब्लड को अंदर खींचेगा, और जब वो फैलेगा तो ब्लड को बाहर की ओर फेंक देगा। यही आपका प्रोसेस क्या कहलाता है? ब्लड प्रेशर कहलाता है। और इसमें जो ये दो इंटरवल हो गए, एक इंटरवल कहलाएगा आपका संकुचन, एक कहलाएगा संपीड़न, सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक, ठीक है। अब सिस्टोलिक जो प्रेशर होता है आपका, ये होता है 120 ट्वेंटी एम एम एच जी। इसे हम आ, अगर मरकरी के कंपैरिजन में मेजर करें तो मरकरी के कंपैरिजन में कितना है आपका, ये 120 एम एम एच जी है। और डायस्टोलिक वाला है ये आपका कितना है, ये है आपका 80 एम एम एच जी। तो इस बिहाफ पर हम कह सकते हैं कि जो आपका एक नॉर्मल ब्लड प्रेशर है, जो एक नॉर्मल ब्लड प्रेशर है वो आपका कितना हो जाएगा 120 80, ठीक है। कितना है 120 80। क्वेश्चन बनता है कई बार 120 80 में क्या है, देखो 80 वाला कम है तो ये डायस्टोलिक है, ये आपका डायस्टोलिक है, ठीक है, और ये आपका क्या है, सिस्टोलिक है। तो ये दोनों ध्यान रखने हैं आपको, डायस्टोलिक एंड सिस्टोलिक। 80 वाला डायस्टोलिक है, कम है, कम है तो कम प्रेशर ले रहा है, ये ज़्यादा प्रेशर वाला तो कम वाला डायस्टोलिक, ज़्यादा वाला सिस्टोलिक, ठीक है। अब अगर हम बात करें इस ब्लड प्रेशर को मेजर करते हैं किसके द्वारा, स्फिग्मोमैनोमीटर, ठीक है। स्फिग्मो मैनोमीटर जो है आपका एक इंस्ट्रूमेंट है, एक डिवाइस होती है जो डॉक्टर के पास होती है। डॉक्टर क्या करते हैं, उसके द्वारा आपके ब्लड प्रेशर को मेजर करते हैं, ठीक है। कई बार देखा होगा कि वो आपके हाथ पे बांध देते हैं, तो वो आपका स्फिग्मोमैनोमीटर है, जिससे वो ऐसा सिस्टोलिक डायस्टोलिक मतलब संकुचन संपीड़न करते हैं, तो उससे आपका बीपी मेजर होता है। बीपी हाई होना अगर हमारा 120 से अबव चला जाता है, हाई हो जाता है, और 80 से अगर डाउन जा रहा है तो वो आपका बीपी क्या हो जाता है, लो हो जाता है, ठीक है। और किससे मेजर करेंगे आपका स्फिग्मोमैनोमीटर, इंपॉर्टेंट है ये।
चलो ये तो बात हो गई आपकी किसकी, ब्लड प्रेशर की, ब्लड के सर्कुलेशन की। तो अगला टॉपिक है, अगले टॉपिक के लिए थोड़ा वेट करते हैं, फिर अगले टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे। तो यह इसे यहाँ पे ही विराम देते हैं। ओके।